हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं राजन, आप देख रहे हैं दिलीप टेलर्स एंड boutique. Friends, आज के वीडियो में देखेंगे चार डॉट वाले बेल्ट ब्लाउज की डायरेक्ट कपड़े पर कटिंग। इसके लिए बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट आए कि सर बेल्ट ब्लाउज को डायरेक्ट कपड़े पर काटना बताइए, डायरेक्ट कपड़े पे कटिंग करने का कोई मेथड नहीं है क्या? या फिर बहुत से लोग ये बोलते हैं कि हमारे पास फर्मा बनाने का समय नहीं है। तो लोगों के तरह तरह के सवाल होते हैं और इन सभी सवालों के जवाब के रूप में मैंने आज का ये वीडियो बनाया है। तो ये वीडियो आप लोग पूरा देखिएगा, पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा। मेज़रमेंट सबसे पहले समझते हैं, साढ़े बारह इंच की इसकी लंबाई है, बत्तीस इंच चेस्ट, छब्बीस इंच का कमर, तेरह इंच शोल्डर, छः इंच सामने का गला और आठ इंच पीछे का गला। आस्तीन इसमें मैंने नहीं लिखा है क्योंकि आस्तीन इस वीडियो में नहीं बताऊंगा। सभी कटिंग के वीडियो में आपको आस्तीन की कटिंग मिल जाएगी, पर्टिकुलर आस्तीन के कटिंग पर भी वीडियो है। तो आज जो मेन हमारा फोकस है वो ये है कि डायरेक्ट कपड़े पर किस तरह से कटिंग करेंगे। और ये जो पूरा मेज़रमेंट है ये बॉडी से लिया गया है, तो बॉडी मेज़रमेंट के हिसाब से भी कटिंग करना आज हम लोग सीखेंगे। यहाँ पर देखते हैं, ये जो कपड़ा है ये एक ब्लाउज पीस है, इसको सबसे पहले डबल फोल्ड पे बिछाना है। तो ये डबल फोल्ड पे जैसे हम पेपर को रखते आ रहे हैं वैसे ही कपड़े को रखेंगे, ये इस तरह से। बहुत ही आसान तरीका बताऊंगा जिन लोगों के पास टाइम की कमी होती है या नॉर्मल ऐसे ही गांव वगैरह में रहते हैं और ज़्यादा सिलाई नहीं करते, कम सिलाई करते हैं, जिन्हें सिलाई का कम अनुभव है, उनके लिए आज का ये वीडियो बहुत ही काम का है। देखिए यहाँ पर सबसे सिंपल तरीका, चेस्ट साइज़ कितना है बत्तीस इंच, एक चौथाई कितना होगा आठ इंच, ये आठ इंच पे निशान। उसके बाद हम क्या करते हैं, बॉडी नाप के हिसाब से आधा इंच का यहाँ पे एक्स्ट्रा मार्जिन देंगे। तो ये बॉडी नाप का हो गया लूजिंग, ठीक है। अब इसके बाद हम क्या करते हैं, सवा इंच का चेस्ट पे देते हैं मार्जिन, ये सिलाई के लिए हमने जगह छोड़ा है तो ये हो गया। तो टोटल हमने कितना निशान लगाया दस इंच पे, बत्तीस चेस्ट साइज के लिए दस इंच पर ये निशान आप सीधा सीधा लगा सकते हैं। दो तीन जगह पर ये निशान लगाइए और उसके बाद यहाँ से कर दीजिए कपड़े को फोल्ड। ये देखिए कैसे होगा, ये निशान जो हमने लगाया अभी पूरा दस इंच पर, इसको इस तरह से मोड़ना है और मोड़ करके ये इस प्रकार से बिछाएंगे। तो इसमें बराबर क्रीज वगैरह लगा लेंगे ये ऐसे। तो ये देख सकते हैं आप, हमने इसमें रखा हुआ है दस इंच। अब कैसे कटिंग करेंगे इसको बिछाने के बाद, ये हिस्सा हमें पूरा पूरा काट करके निकाल देना है। इतने में हमारा ब्लाउज का निकल जाएगा और वो जो बचता है वो एक्स्ट्रा है, तो उस पर हम आस्तीन निकालेंगे। तो उसको रख देते हैं अभी साइड। यहाँ पर देखेंगे ये अभी है डबल फोल्ड, ठीक है फ्रेंड्स, डबल फोल्ड का कपड़ा है। यहाँ पर हम एक निशान लगाएंगे सीधा करने के लिए, तो ये कंपलसरी निशान रहेगा। बहुत ही साधारण कटिंग मैं आज के वीडियो में बता रहा हूँ, इसको गांव वाले लोग ही यूज़ करें। बाकी जो प्रोफेशनल कटिंग हम देखते हैं वो एक अलग ही कटिंग होती है जो टेलर्स लोग यूज़ करते हैं। और ये कटिंग जो महिलाएं घर पे काम करती हैं, ज़्यादा नहीं करती, कभी-कभी ही करती हैं, उनके लिए बहुत अच्छा रहेगा। ये सीधा हमने एक निशान लगाया। अब देखिए यहाँ पर हम क्या करेंगे, डेढ़ इंच, ये डेढ़ इंच पर एक निशान लगाए और इसको सीधा स्केल से बराबर इस तरह से मिला लेना है। अब यहाँ पर देखेंगे फ्रेंड्स, ये है पूरी लंबाई, थोड़ा समझेंगे इस बात को। साढ़े बारह इंच का लंबाई हमें तैयार करना है, तो एक इंच हम एक्स्ट्रा लेते हैं, साढ़े तेरह इंच। और ये सामने और पीछे दोनों एक साथ निकालने के लिए बता रहा हूँ, तो साढ़े तेरह का डबल कितना होगा, सत्ताईस इंच, या फिर ये साढ़े तेरह पर हम निशान लगाएंगे और यहाँ से कर देंगे फोल्ड, तो ये कपड़ा हो जाएगा अब चार फोल्ड में, ये इस तरह से ये हो गया चार फोल्ड। अब देखेंगे यहाँ पर ये जो हमने सीधा करने के लिए निशान लगाया इस पे कटिंग कर देंगे। सबसे पहले काम यही करेंगे, इसको काट देंगे। उसके बाद ये नीचे वाला भी हम सीधा कर लेंगे, यहाँ पर भी थोड़ा तिरछा है तो ये इस तरह से आप सावधानी रखेंगे थोड़ा बहुत। अब देखिए ये जो डेढ़ इंच मैंने बता रखा है, इसको डेढ़ इंच पे हमने एक निशान लगाया है, इसको मैं बाद में क्लियर करूंगा कि ये जो डेढ़ इंच वाला निशान है इसको हमने क्यों लगाया है। अभी आगे देखते हैं, इसकी पूरी लंबाई एक बार फिर से चेक करेंगे कितने इंच की इसकी लंबाई आ रही है। तो ये लंबाई आप देख पा रहे हैं साढ़े तेरह इंच की इसकी लंबाई है। जो चीज़ मैं पेपर पे बताता हूँ वही आज कपड़े पे बता रहा हूँ, तरीका थोड़ा सा साधारण है, बस इतना ही फ़र्क है। शोल्डर को नापेंगे तो शोल्डर नापेंगे, यहाँ पर देखिए बॉडी मेजरमेंट है, मैंने बताया तेरह इंच का शोल्डर है, तो तेरह के हिसाब से यहाँ पे साढ़े छः पे हमने निशान लगाया। अब जैसे हमें गले को डीप करना है, पीछे गला हो जाएगा हमारा आठ इंच डीप, तो ये शोल्डर हम कितना करेंगे, सीधा सीधा दो इंच कम कर देंगे, तो ये कितना हो जाएगा, तेरह में दो इंच घट जाएगा तो ग्यारह, और ग्यारह के हिसाब से साढ़े पाँच इंच पर निशान, मतलब सीधा सीधा एक इंच कम कर लेना है, क्योंकि साढ़े छः पे हमने निशान लगाया और ये साढ़े पाँच कर लिए तो एक इंच हमारा कम हुआ, और यही साढ़े पाँच हम नीचे भी एक निशान लगाएंगे, ये इस तरह से दो निशान हुए। अब क्या करना है, इन दोनों निशानों को बराबर मिलाएंगे। मिलाने के बाद ध्यान देंगे बत्तीस इंच का चेस्ट है, लेकिन किसमें, बॉडी नाप पे, तो कपड़े के नाप पे ये कितना होगा, चौंतीस इंच, और चौंतीस के हिसाब से हमें आर्म होल कितना लेना चाहिए, सवा पाँच इंच का आर्म होल मैंने बताया है, तो ये सवा पाँच इंच पर आप निशान लगाएंगे।
और कुछ लोग बोलते हैं कि आर्म होल का जो राउंडिंग है वो हमें देना नहीं आता, तो यहाँ पर देखिए इसका राउंडिंग मैं अभी आप लोगों को समझाऊंगा। देखो जो बेसिक टिप्स मैंने दिया है उसके बारे में पहले बात करते हैं। मैंने बताया है आर्म होल पे डाउन करने के लिए, तो ये आधा इंच हम डाउन करेंगे, ये ठीक है, आधा इंच इस तरह से डाउन करना है। और शोल्डर भी मैंने आधा इंच डाउन करने को बताया है, तो इसको भी ऐसे डाउन कर लेना है। तो ये दो चीज़ों का ध्यान आपको रखना है। डीप गला है मतलब शोल्डर जो है गले की तरफ ही डाउन होता है। अब बात करते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं डायरेक्ट पहले आर्म होल की राउंडिंग को ही बता रहा हूँ क्योंकि इस पे बहुत लोगों को कंफ्यूजन होता है। यहाँ पर देखेंगे ये जो राउंडिंग है हम यहाँ से इस तरह से राउंड करते हैं, बिल्कुल करीब से आप देख पा रहे होंगे, ज़्यादा गैपिंग से कभी भी हम राउंडिंग नहीं देते। एक इंच मैं हमेशा बोलता हूँ और इसको मैं आज समझा भी रहा हूँ कि किस तरह से एक इंच होता है। ये देखेंगे यहाँ से ये जो सेंटर है यहाँ से एक इंच हमें तिरछा नापना है और यहीं से इसकी राउंडिंग दी जाती है। तो ये एक निशान हो गया। अब दूसरे निशान की बात करते हैं तो ये यहाँ से पौन इंच की गेपिंग पर यहीं से पौन इंच नापना है और उसके बाद पौन इंच की गेपिंग पे ये राउंडिंग घूमती है। तो ये आर्म होल के दो राउंड हो गए। इस तरह से आपको देना है इसकी राउंडिंग। तो ये आर्म होल के लिए हो गया। अब बात करते हैं चेस्ट और कमर। तो बत्तीस इंच चेस्ट जैसे कि मैंने यहाँ पे बताया और दो इंच का यहाँ पे लूजिंग देना है बॉडी नाप की वजह से, तो साढ़े आठ पर ये निशान लगेगा। बत्तीस और दो चौंतीस और चौंतीस का एक चौथाई होता है साढ़े आठ। ये नॉर्मल सा अपना कैलकुलेशन है। इसके बाद बात करते हैं यहाँ पर मार्जिन, तो हमने पूरा इसको फिक्स रखा हुआ है, फिर भी यहाँ पे सवा इंच का हम मार्जिन का ये निशान इस तरह से लगाएंगे। अब बात करते हैं कमर। कमर 26 इंच का है, दो इंच का लूजिंग 28 इंच हो जाएगा और 28 का एक चौथाई कितना होता है, सात इंच। तो ये सात इंच पर निशान और नीचे यहाँ पर आएगा सवा दो इंच का मार्जिन, ये इस तरह से। उसके बाद इन निशानों को ऐसे मिला लेना है। तो ये बिल्कुल क्लियर है कि कपड़े पर कटिंग करें या फिर पेपर पे कटिंग करें, तरीका बिल्कुल हमारा सेम ही रहेगा, चेंज नहीं होगा। अब यहाँ पर देखेंगे फ्रेंड्स, इसी साइड में हमें पूरा पूरा पौन इंच का देना है मार्जिन। ये मार्जिन मैंने बेल्ट वाले ब्लाउज की कटिंग में स्पष्ट रूप से समझाया हुआ है। तो जो लोग मेरे चैनल पर नए आए हैं वो लोग हमारे ब्लाउज कटिंग का प्लेलिस्ट देख सकते हैं, वहाँ पर आप लोगों को बहुत सारी वीडियोस मिल जाएंगी, अलग-अलग साइज़ के हिसाब से, अलग-अलग पैटर्न के हिसाब से। हमारे नए चैनल आर डी boutique को भी जा कर के आप लोग सब्सक्राइब कर सकते हैं। अब ये पौन इंच का मार्जिन तो मैंने इधर बता दिया, ये इस तरह से हमें पूरा पौन इंच का मार्जिन देना है। ये मार्जिन किस लिए है, डॉट के लिए है।
और ये जो मार्जिन है ये सिर्फ फ्रंट वाले पल्ले पर ही रहेगा, इसीलिए मैं आप सभी लोगों से निवेदन कर रहा हूँ कि ये जो वीडियो है पूरा अंत तक देखेंगे, उसके बाद ही इस मेथड को फॉलो करें। पूरा देखें, पहले सीखें, ट्राई करें, उसके बाद ही फॉलो करें। गले की बात करते हैं यहाँ पर, तो गला हम सवा दो इंच का लेंगे। ये सवा दो पे निशान, यहाँ पर भी सवा दो पे निशान। सामने का गला हमें रखना है छः इंच का, तो ये छः इंच पर निशान। इसके बाद ये इस तरह से इसको मिलाएंगे, ऊपर से भी स्केल से मिला लेना है और उसके बाद दे देंगे राउंडिंग। तो ये राउंडिंग भी एक इंच की गेपिंग से ही देना है, ज़्यादा दूरी से नहीं देंगे, नहीं तो फिर वो गोल गला नहीं बनेगा। ये इस तरह से राउंडिंग देंगे। अब ये सारा कुछ तो हो गया, आर्म होल हमने ले लिया, गला ले लिए और चेस्ट कमर को भी नाप लिए। अब बात करते हैं मेन बेल्ट और डॉट की। तो बेल्ट हमें कितने इंच का लेना है, बेल्ट का निशान कितने इंच पर आएगा, तो यहाँ पर साढ़े तेरह इंच लंबाई है मार्जिन सहित। तो इसका जो बेल्ट का निशान हम लेंगे ये लेंगे ग्यारह इंच पर। ये देखेंगे, ये इस तरह से ग्यारह इंच पर आएगा ये बेल्ट का निशान। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पे कंफ्यूजन का कोई बात नहीं है क्योंकि ये सब मैंने बता दिया है। बेल्ट चार्ट आप लोग देख सकते हैं, आर्म होल का चार्ट देख सकते हैं। अब यहाँ तक तो ठीक है, हमने बेल्ट का निशान लगा दिया, लेकिन फ्रंट वाले पल्ले पे मैंने नीचे भी मार्जिन बताया हुआ है फर्मे के कटिंग में। तो कपड़े पर डायरेक्ट कटिंग कर रहे हैं तो यहाँ पर पौन इंच एक्स्ट्रा हमें मार्जिन देना होगा, जिस तरह से दिए। अब क्या करना है, यहाँ पर भी एक सीधा निशान लगा देंगे और इसी निशान पे कटेगा बेल्ट। ये जो निशान हमने अभी लगाया। अब देखिए, सबसे पहले तो बेल्ट का नोक निकालने के लिए देखते हैं। तो ये हम निकाल लेंगे सवा दो इंच से, इस तरह से निशान लगा करके पौन इंच ऊपर उठा देंगे। ये ऐसे बहुत ही सिंपल साधारण तरीके से मैं आज आप लोगों को समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। अब देखेंगे चारों डॉट को कि किस तरह से हमें डॉट लगाना है। तो पहला डॉट आएगा चार इंच पे, ये चार इंच पे हम यहाँ पर निशान लगाते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, अब एक इंच जो नीचे से नापने के लिए मैंने बता रखा है वो ऊपर वाले लाइन से नापना है, इसी को थोड़ा सा ध्यान रखेंगे, ऊपर वाले लाइन से नापेंगे। एक इंच जो मैंने बताया है वो ऊपर वाली लाइन से नापना है। अब देखिए दूसरा डॉट और तीसरा डॉट, ये बहुत ही आसान होते हैं। कैसे लेते हैं हम, यहाँ पर डेढ़ इंच की दूरी पे ये इस तरह से, और ये डेढ़ इंच की दूरी पे यहाँ पर एक निशान, तो दो निशान यहाँ पर डॉट के लिए हम लगा लेंगे। और चौथा जो निशान है उसको आप लेंगे सेंटर पॉइंट से ढाई इंच पर आर्म होल की तरफ इसकी दिशा जाएगी, ये इस तरह से। तो ये चारों डॉट का निशान हमने लगाया। अब देखिए ये डॉट इधर मिलता है, ये वाला मिलाएंगे इस लाइन पे और ये जाएगा आर्म होल की दिशा में। तो ये चार डॉट हो गए। अब देखेंगे कटिंग को, तो फ़र्क कुछ भी नहीं है पेपर कटिंग और कपड़े की कटिंग में। जो फ़र्क है वो मैंने समझा दिया है, ज़्यादा कुछ नहीं है। देखिए डायरेक्ट हम कटिंग करेंगे, शोल्डर से स्टार्ट करेंगे जैसे पेपर पे करते हैं। यहाँ पे आर्म होल पे बाहर वाले निशान पे कटिंग करना है। अब ये इस तरह से हमने इसको काट दिया। अब क्या करेंगे, ये जो बैक साइड वाला हिस्सा है इसको हमें पौन इंच छांटना है, क्योंकि पीछे हमें मार्जिन की आवश्यकता नहीं है। तो ये पौन इंच हमें छांट देना है पीछे को, सिर्फ सामने पल्ला ही इसका बड़ा रहेगा। उसके बाद ये कट लगाएंगे गले के लिए और फिर इसको यहाँ से उठा लेना है। ये फ्रंट और बैक दोनों अलग हो चुके हैं। अब यहाँ पर देखेंगे हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पे बेल्ट अलग कर सकते हैं, ये इस तरह से, और ये गले की कटिंग। उसके बाद ये फ्रंट को इस तरह से यहाँ से भी काट देना है ताकि हम हुकाई की पट्टी यहाँ पर लगा सकें। और फ्रंट का आर्म होल भी हमें छांट देना है। इतना करने के बाद सभी डॉट्स के लिए यहाँ पर हम लगा लेंगे कट। ये इस तरह से कट लगा लेंगे पूरा। अब ये बेल्ट हो गया। बेल्ट फ्रेंड्स यहाँ से इस तरह से हमें छांटना होगा थोड़ा सा बस, क्योंकि डॉट लगने के बाद वो बराबर आएंगे फिर, और इधर से भी इसको काट देना है। तो ये क्लियर है। अब बात करते हैं ये जो हिस्सा है, बैक साइड, इसमें गले का निशान हम लगाएंगे और गले की कटिंग करेंगे। तो हमेशा मैं डीप गला बता रहा था, आज थोड़ा सा नॉर्मल गला यहाँ पे है, आठ इंच का गला है। तो ये आठ इंच पर निशान लगाएंगे। उसके बाद स्केल से बराबर मिला करके गोल गले के लिए यहाँ पर दे देंगे राउंडिंग। ऊपर से इसको मिला लेना है ये ऐसे। यहाँ पर गला ऊपर सवा दो इंच पे कट लगा है, नीचे आप ढाई भी कर सकते हैं, थोड़ा फैलाव देना चाहें तो। राउंडिंग हमने दे दिया। अब ये तो हो गया पीछे का गला, इसको फटाफट से कटिंग करते हैं। इस तरह से फैलाव भी दिया जा सकता है। अब इसके बाद देख लेते हैं फ्रेंड्स डॉट के लिए, तो पीछे का डॉट आएगा चार इंच पे। ये चार इंच पे हमने निशान लगाया ये, और इसकी ऊंचाई आप रख लेंगे, ऊंचाई इसकी हम रखेंगे यहाँ पे वापस से चार इंच, पौने चार इंच इस तरह से रख लेंगे अपने हिसाब से, जितना ऊंचा डॉट आप पसंद करते हो। और इसके बाद जो है मैं यहाँ पे एक चीज़ आप लोगों को क्लियर कर देता हूँ। हमने शुरू में डेढ़ इंच का मार्जिन लिया था, वो था फ्रंट वाले पार्ट के लिए। तो ये देखेंगे फ्रेंड्स, फ्रंट हमने डेढ़ इंच बड़ा क्यों लिया, क्योंकि जब भी मैं पेपर पे कटिंग बताया बेल्ट ब्लाउज की, तो आपने गौर किया होगा कि फ्रंट में नीचे वाले हिस्से पे पौन इंच का मार्जिन मैंने बताया था और बेल्ट पे पौन इंच का मार्जिन बताया था। तो दोनों पौन इंच मिला करके हो गए डेढ़ इंच, इसीलिए हमने फ्रंट पे डेढ़ इंच एक्स्ट्रा लिया। और साइड में जो पौन इंच है वो सिर्फ फ्रंट वाले पार्ट पे रहेगा जिस पे हमें डॉट वगैरह डालनी है, और बेल्ट का जो पौन इंच था उसको काट करके हमने अलग कर दिया। तो डॉट लगने के बाद बेल्ट इसमें इस तरह से फिट होगा। और ये पीछे का पल्ला है, ये फ्रंट हटा देते हैं। बैक को देखिए, गला हमने कटिंग किया, पीछे डॉट के लिए निशान भी मैंने बता दिया। इसको हमने पूरा फिक्स लिया था, साढ़े बारह की लंबाई है तो साढ़े तेरह, एक इंच का मार्जिन बस लिए थे और कुछ एक्स्ट्रा नहीं लिए थे। उसी हिसाब से कपड़े को मैंने फोल्ड करना बताया। बहुत ही कम कपड़े में इस तरह से आप बेल्ट ब्लाउज की कटिंग को आराम से कर सकते हैं। जो लोग इस तरह का मेथड मुझसे पूछ रहे थे उन लोगों को आज बहुत ही खुशी हुई होगी, क्योंकि मैंने डायरेक्ट कपड़े पर ही ब्लाउज का कटिंग बता दिया है। फोर डॉट बेल्ट ब्लाउज ये सबसे ज़्यादा गुजरात राजस्थान में बहुत ही ज़्यादा चलते हैं, तो उन लोगों के लिए ये बहुत ही अच्छा वीडियो हो गया आज का। और ये जो एक्स्ट्रा कपड़ा हमने बचाया है इसमें आप आस्तीन की कटिंग कर सकते हैं, और जो पट्टियां हम लगाते हैं चाहे वो हुकाई की पट्टी हो या फिर कमर पट्टी हो, तो वो आराम से आप इतने कपड़ों में कर सकते हैं।
इस तरह से आप करेंगे बेल्ट ब्लाउज की कटिंग डायरेक्ट कपड़े पर। तो मुझे उम्मीद है आप सभी लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक करना ना भूलें, फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर करना ना भूलें, क्योंकि इस तरह के टेक्निक्स सभी लोग खोजते रहते हैं। तो जितना हो सके वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए। कुछ भी प्रॉब्लम है तो कमेंट कीजिए। मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में। हमारे नए चैनल को भी जाकर के आप लोग सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तब तक के लिए फ्रेंड्स जय हिंद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।